नमस्कार, मेरा नाव विनोग कुमाल बंसल है, मैं बटिंडा से हूँ, मेरे को डाइपीडिस थी, डाइपीडिस थी वो थी अराउंड 368, तो इसके साथ ही मैं इंसुलीन लगाता है, टीम टाइम ले रहा था, सुबे, दोपैर को और शाम को, मेरे को बिलकुल अब तीन साल, बिलकुल नौर्मल हूँ, डाइपीडिस बिलकुल नहीं है, मेठा में थोड़ा लेता हूँ, और बिल्कुल भी कोई भी मेडिसन नहीं ले रहा, कोई भी मेडिकल प्रॉब्लम नहीं है, जो मेरा बेट बन 57 था, अभी 96 kg है, और जो डाइविटीज है, वो 90 से 110 आती है, और कोई भी किसी भी तरह की मैं मेडिसन नहीं ले रहा, मेरे जो भी मेरे को सुनने वाले मेरे दोस्त मितर्द हैं, उनको मैं एक अपनी तरफ से कहता हूँ, अगर किसी को डाइविटीज है, जा ओवर बेट है, इसको इसके एक बार डॉक्टर अमीत गर्ग से जरूर मिले और अपनी जीवन में यह जो चीज खोई हुई है, इसको द मेरे कोई मेडिसन, कोई द्वाय दिया रहा है, नीज मेरे पें थी जी पहले बहुत ज़दा पें उतादा पें बिल्कुल गदब है, आए केंड वाप मैं बिल्कुल चलते हैं और पचास में तर मैं रणिंगरता हूँ परले चल नहीं आपता ता, प्रोपरली रणिंग और अनर्जी लेवल इतना जाला बढ़ गया कि नौ एम जंगर फर ट्वंटी एज लाओ, बीस साल जाला मैं यंग लगा हूँ अपने आपको मसूश कर रहा हूँ मैं पाच्य खाना दा रहन माला जी, जिला फ्रीद गोड़ता हूँ, चार पान साल तो मैं शुगर दा कीशटा जी, ते मिनू पता लगया, डाउटरों में तदा, भी ये शुगर दा प्रेशल करते हूँ, ते इननने मेरे पैन करेज दा टेस्ट लिटता, ते उस तो बाद दा साहीं हनदे हुगाँ, जी अदा प्रेट को साहा जुगर दा, चे मैं शुगर दा प्रेट क्राया, मैंनो द्वइं represents थैन सो ठेखरीव जुगर देंदी सी। न च्शों शुगर द अलीं साही हूँ जूगट नहीं हOODही हूँ, मेरे आथ पैत बोथ दा अध्ष दबादर जंगा सी, बहुत जादे तकलीव सी, मटापपा भी सी मिननों सौब किलो दिख लिए लिए, ते और समने मेना अप्रेट कीता है, मेननों कोई तकलीव नहीं हैंगी, ना शुकर भी नॉर्मन आ रहे हैं, कोई भी दिकर नहीं, कोई मिननों तकाव तुम से उस नहीं हैंगी, त जादे अबनों मेरा वेट भी गड़ चुके है, ते मेरा मैसीज है, शुकर आरे विज्जियानों, विजे तुझी ड़ साव में इतनों मिलो एक वरी आके, सोड़ा लाज हम हो सागता है, तुझी अद्वाईनियां तों सारी उर्का से तों सोड़ा खेड़ा शुक्ती बग मेरा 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 वेट शुक्ती इनना द्वाईयों अखा कि मैं आते जो किसी फेर्जानों, डक्तर आमित गार के वरी पता लगया, फेरसे अप्रेट करवाया जाए, तों मैं वेर्कुर्ट हीठा का, आपनों बहुत बढ़िया मेसूस कार रही है, तों मैं वेर्कुर्ट मेरा वजन भी का ज्यादा सी, तों मैं जड़ा शुगर पो ज्यादा सी, तों मैं जड़ा एक डपरेशन दी प्रोलम सी, जड़े गंदे भी लपरेशन दी द्वाई जलिए शुगर दिद्वाई, सारी उमरी चलेगी, ए बांधनी उसरी, तक रिवान भाराते ना गोईया, ऐखरो है कि जड़े गूरे तों में में कर्स्तोरल दी लाया ची, तों मैं जड़े लाया लाया, जी कृट अत दीजी बख्रम लए Dienst, यहांद लेलेकन देजी, जड़े अमधन मेरे बहर helps, क्यों कि मेरे सारे जड़ेया, प्लागे बनेशन वाई कि बवाऌरी पोईया नव ते लॉसर ने जो मेरे सर्ज़री केती ही डॉक्टर आमत गरभी जी लाए, मैं ए शर्दा भी बिखानी कर सेथा भी मैंनो केना वह ही एलग रहा है। मैं डॉक्तर आमत जी देनों आत्री जोड़ केता है लो धिर शुगर की जा रहा है। यहना मनुख जी में नाम इंवीट लेके देती है। कि अमत्रिया प्वाट आमक्र मैं धर से डिवल्कतर व्लेके वाज़ के ब्सक्राइब में है। मेरे मॉम्मन थांटा रहना थाली जाना आशी उन्यान वालए है। मेरे मॉम्मन भी 15 साल दी शुगर है। ते पहलना था एक बोलियावरा लंदे सी, ठीक सी, उद्धू बाद इना शूगर स्वेट नहीं रहन लगी सी, फिर सानों इंसुलिन भी डॉक्टर नहीं लगाता सी आई, ते इनना नों इंसुलिन लंदे भी 10 साल हो गया है, पर होने इनना कोई फरक नहीं, पैरिस इंसुलि नहीं बहुत करते हैं, मुंगा बहुत हैं सुस्कारे मेरा नाम सी, मुंगा रद्वाज है, और मैं हर्याना के पलवाल में रहने वाली हूँ, मैंने बैरेटिक सज्री डॉक्टर अमिदगर जी से कराई है, इस सज्री से पहले वो जोए डायोटीस की जिसके लिए मेरो उस बेट बढ़ रहाता लगाता है, काफी डायटीशन से भी मिली, लेकि कोई फरक नहीं हुआ, क्योंकि अपनों में विदर देता था वेट की वज़े से, तो मैं बॉप नी कर पाती है, जिस दिन से मैंने ये सर्जरी कराई है, उस दिन से मेरी सारी मेडिशन्स, नी की, डैव कर लेती हूँ, तो मुझे बहुत अच्छा लग रहा है, और सबसे यादा जो मुझे खुशी है कि बिना दवायों के मेरी डैप्टीश क्यों पर रही है, थैंक्यू